एक तरफ मानसून रुखसती ले रहा है तो दूसरी तरफ झमाझम बारिश हो रही है। इसके कारण क्या है, बताने के लिए मेरे साथ में मौसम विज्ञानी और आईएमसी के हेड चरणजीत जी हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? एक तरफ मानसून खत्म हो रहा है, दूसरी तरफ झमाझम बारिश हो रही है, रिकॉर्ड टूट रहे हैं।
देखिए, कई सालों में क्या होता है, जनरली जो मानसून है इस समय के आसपास विड्रावल फेस में होता है, पर कई साल ऐसे देखे गए हैं कि जो मानसून सितंबर के पूरे महीने में चलता है। तो उसी तरह से सिचुएशन अब बनी है। दो दिन पहले एक लो प्रेशर सिस्टम मध्य प्रदेश के ऊपर था, जो अब साइसर रह के नॉर्थ वेस्ट मध्य प्रदेश के ऊपर रह गया और उस उसमें जो मॉइस्चर है बंगाल की खाड़ी से आ रहा, साथ ही साथ कुछ मॉइस्चर अरेबियन सी से आ रहा और ये मॉइस्चर इधर नॉर्थ वेस्ट इंडिया पे आके थोड़ा स्लो यानी स्टक हो गया है। उसका कारण ये है कि वेस्ट से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है। तो जब भी ऐसी स्थिति बनती है तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया में जहाँ कन्फ्लुएंस जोन बनता है वहाँ भारी बरसात या अच्छी बरसात देखने को मिलती है। तो उसी की ग्रिप में इस समय Uttarakhand, Haryana, west UP, Delhi, east Rajasthan, ये तमाम एरिया उसमें पड़ता है।
पूरा उत्तर भारत की स्थिति,
पूरा उत्तर भारत अगर हम वेस्ट राजस्थान और पंजाब का कुछ एरिया छोड़ दिया जाए तो बाकी एरिया नॉर्थ वेस्ट इंडिया सारा कवर है। तो इसमें क्या कल से पूरे दिन भर लगभग जैसे बरसात चली तो उसमें कई जगह भारी बरसात रिपोर्ट की गई, जिसमें एनसीआर के कई स्टेशन है। अगर हम पर्टिकुलर दिल्ली की बात करें तो पालम में भी 10 सेंटीमीटर के आसपास रेन रिपोर्ट की गई। इसी तरह से जो भारी बरसात है 7 सेंटीमीटर के आसपास।
और सर वो रिकॉर्ड भी है 2011 की बात कर सितंबर का।
हाँ देखिए, रिकॉर्ड की बात तो तुरंत मैं नहीं बता पाऊँगा, पर ये भारी बरसात तो कई स्टेशनों में Delhi NCR में भी मिली है। अभी अगर हम आगे की बात करें तो जो साइनोप्टिक सिस्टम होते हैं, जैसे मैंने बताया कि एक सर्कुलेशन नॉर्थ वेस्ट एमपी के ऊपर है, तो उसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं है जैसा आप सैटेलाइट इमेज में देख रहे हैं। परंतु कल से आज में एक अंतर आया है कि इसके दो पार्ट धीरे धीरे वीक वीकेनिंग की तरफ है। तो हमको उम्मीद है कि एनसीआर दिल्ली और तमाम इसके आसपास जो लगे एरिया, खासतौर से हरियाणा है, यूपी है, उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, ईस्ट राजस्थान है, अगले 24 घंटे अच्छी बरसात होगी, जिसमें कई जगह भारी बरसात की संभावना। जहाँ तक दिल्ली की संभाव दिल्ली की बात है तो दिल्ली में अभी भी मॉडरेट टाइप की रेन 5 से 6 सेंटीमीटर रेन की संभावना अभी भी बनी हुई है आज होने की। तो उसी तरह से कल में इसकी इंटेंसिटी और कम हो जाएगी तो कल और कम हो जाएगा। कुल मिला के सितंबर में ये बरसात का जो दौर आया है बहुत ही अच्छा दौर, या कहें कि भारी बरसात के साथ ये दौर आया है।
सर येलो अलर्ट भी जारी किया गया है, तो अब सो कह सकते हैं कि अगले जो 24 से 48 घंटों में ये जो तमाम जो दो सिस्टम टकरा रहे हैं, तो जो प्रेशर है, लो प्रेशर है या वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, इसका असर कम हो जाएगा सर?
बिल्कुल सर, मैं तो 48 नहीं यही कहूँगा कि 24 घंटे के बाद ही इसका असर कम हो जाएगा। जितनी बरसात कल हुई थी आज उतनी बरसात की उम्मीद नहीं है। आज ही इंटेंसिटी कम हो जाएगी और कल और कम हो जाएगी। हालांकि जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया में काफ़ी जगह में जो रेन का दौर है अगले 2 से 3 दिन बना रहेगा और इसकी इंटेंसिटी धीरे धीरे कम हो जाएगी।
आपने कहा मॉडरेट बारिश हो रही है, आगे भी क्या ऐसी देखने की स्थिति है सर?
नहीं, आज देखिए संभावना मॉडरेट का मतलब है पाँच से छः सेंटीमीटर के आसपास। कल इसमें और कमी आ जाएगी। कल हमको उम्मीद है कि लाइट टू मॉडरेट यानी कि तीन, दो से तीन सेंटीमीटर के आसपास एनसीआर दिल्ली में बरसात रहेगी। हालांकि जो वेस्ट यूपी का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट्स है और उत्तराखंड है, यहाँ कल भी भारी बरसात की संभावना रहेगी।
सर, ये तो आपने एक वैज्ञानिक के तौर पर समझा दिया हमें। जो आम दर्शक है अगर उसे थोड़ा सा साधारण स्थिति में बता पाएँ कि कारण क्या है कि जब चीज़ें जा रही हैं, सर्दी की ओर हम बढ़ रहे हैं, तो इस तरह की बारिश, क्या कोई मौसम चक्र बदल रहा है, क्या है?
नहीं देखिए, ऐसा कोई बड़ा परिवर्तन नहीं है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा कि इस समय क्या होता है कि जो हमारे बंगाल की खाड़ी से लो प्रेशर सिस्टम आते हैं वो तो बने रहते हैं, परंतु अगर सितंबर से हम पहले की बात जाएं जब मानसून विड्रावल फेज़ में नहीं आता है तो कोई वेस्टर्न डिस्टर्बेंस या तो इफेक्टिव नहीं होते या कम होते हैं। जैसे जैसे सितंबर में हम आगे बढ़ते हैं तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आना शुरू हो जाते हैं। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के आने से क्या है कि बंगाल की खाड़ी से जो ईस्टर्ली हवाएं आती हैं उनको वेस्ट से आने वाली वो रोक लेती हैं, तो उनके कारण कई बार ऐसी सिचुएशन बन जाती है जैसी अब बनी हुई है। पर ये बहुत ज़्यादा ऑफन होती है, मतलब फ्रीक्वेंट नहीं होती, ये कभी कभार ऐसी स्थिति बनती है।
तो दो सिस्टम के टकराव का परिणाम है।
देखिए, टकराव कहेंगे, टकराव वाली भाषा मैं तो नहीं कहूँगा, यही कहूँगा इंटरेक्शन मीट्रोलॉजी में कहते हैं कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और जो ईस्टर्ली सिस्टम है इनका इंटरेक्शन नॉर्थ वेस्ट इंडिया के ऊपर हो रहा है, जिससे ये लगातार दो से तीन दिन स्पेल चल रहा है।
बिल्कुल, बात के लिए शुक्रिया।
Thank you.
तो साफ तौर पर ये बताया जा रहा है कि मॉडरेट बारिश है और इसका जो असर है अगर बात करें हम तो उत्तर भारत के कई राज्यों में वो अगले 24 घंटे में भी देखने को ऐसी मिलेगा, लेकिन उसके बाद उसका असर कम हो जाएगा। यानी कि जो बारिश अभी की बात करें तो लोगों के लिए मुसीबत का सबब बन चुका है, उससे निजात मिल जाएगी।